नमस्कार दोस्तों आपका हमारे आने लेक्चर स्रीज में एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है Computer Network के Lecture Series में आज हम बात करेंगे Computer Network, Hardware और Software के बारे में जैसा कि हमने प्रिवेस लेक्चर में डिसके किया था एक उभर भी बताया था आपको Computer Networks क्या है उसके गोल और अप्लिकेशन के बारे में भी डिसकेशन किया था तो हमने कुछ एक्जामटल लिया था Computer Network क्या हो सकता है इस कलेक्शन आप Autonomous Computer होंगे जो किसी में किसी मेडियम से या वायर्ड या वायर्लेस कनेक्ट होंगे आपस में आप प्रिवेस लेक्चर में जाके देखेंगे तो बहुत डिटेल में आपको मिल जाएगा आज हम डिसकस करेंगे जब आप Computer Network को फॉर्म होगा एक तो उसमें जाहिर से बात है कुछ ने कुछ hardware कुछ ने कुछ software के requirement पढ़ेगी तो उसी को हम डिटेल में डिसकस करेंगे कि कौन-कौन से hardware या कौन-कौन से software इन्वाल होते हैं Computer की networking में डिटेल में चलने से पहले हम आपसे request करेंगे कि अगर आप हमारे चनल पे new viewer है या आभी तक हमारे चनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज चनल को subscribe जरूर करने क्योंकि Computer Network के lecture series wise आपको इसी चनल पे day to day मिलते रहेंगे तो चलते हैं डिटेल में और हम देखते हैं कि कौन-कौन से hardware या software है जो computer network में यूज होते हैं there are two components of computer network one is hardware and another is software hardware कौन-कौन से हो सकते हैं hardware आपका server हो सकता है server means जैसे मैंने example लिया था कि एक computer lab है आपका जिसमें 20 computer है और वो आपस में connect है तो उसमें से एक ऐसा computer होगा जो ऐसे server का काम करता होगा means जो एक तरह से पूर अभराल management देखता होगा उसी को हम क्या करते हैं server इसके अलामा जो computer होते हैं उन सबको हम client computer कह सकते हैं जो इस server से communicate करते हो means कुछ request response लेते हो server से वो सारे क्या होंगे client उसी को हम client करते हैं कुछ peers होते हैं peers भी आपके computers ही होते हैं लेकिन peers generally हम ऐसे computer कहते हैं जो computer to computer communication करें वो किसी server से directly communicate नहीं करता तो सबको हम peers कर सकते हैं जैसे printer है आपका तो printer प्रिंटर भी एक तरह से पीर्स के कटेगरी में आ सकता है transmission medium जो transmission medium होगा means data का transmission या communication medium होगा वो दो तरीके से ही होगा आपका wired होगा या फिर wireless तो यहां भी hard device परती है अगर wired है जायच बात है आपको cable के जरुवत पड़ेगी wireless है तो आपको जायच बात है wireless device के जरुवत पड़ेगी पड़ेगी जो की communication एक transmission medium प्रवाइड करेगा सेकेंड नेक्ट राउटर ब्रीज हब रिपीटर गेटवे और स्विच एक कई सारे आपके hardware devices है जो कहीं ने कहीं computer networking में यूज होता है इन सबके detail में फिलाहल आज के lecture में नहीं जा रहे हैं अपकमिंग लेक्चर में इन सबको one by one हम detail में समझाएंगे कि इन सबकी working principle क्या है इन साथ अगर हम एक example देखेंगे यहाँ पे तो मुझे यहाँ पे इन सबका हम use समझ में आ जाएगा कैसे कर रहे हैं और फरदर हम next lecture जब आएगा तो वहाँ पी इसको one by one काफी detail में cover करें तो यह सब एक हत्रा सा hardware है जो की computer networking में आपका यूज होता है सेकें software जब hardware है जाहिर से बात है कुछ software भी यूज होगा computer networking में जहां सकी सारा computer network में होंगे तो दो major software यूज होते हैं एक तो network operating system network operating system मतलब ऐसे operating system जो networking को support कर रहे हैं जैसे अगर आप Windows 10 यूज कर रहे हैं तो Windows 10 network operating system network को भी support करता है तो वहां भी मुझे को server बना के काम कर सकते हैं वैसे इन जनरल इंडेस्ट्री वेगर हम देखें तो network server का अलग से operating system Windows के लिए आता है जो server का ही इस पेसली आता है फिलाल अगर आप लैग में देखेंगे अपने या कहीं भी एक building भी देखेंगे तो वहां पे same operating system जो हम use कर रहे हैं वह आपका network operating system की facility प्रोवाइट करता है मैं इस कहीं नेटवर्किंग की management operating system के थुरू भी हो जाती है next protocols कुछ protocols होते हैं जब हम computer networking करते हैं तो वहां पे जाहेट से बाता कई सारे computer system होंगे तो उनकी बीच में जब communication होगा में इस data transfer हो रहा है तो उस data transfer का या communication का कुछ protocols होता है protocols means set up rules कुछ rules regulation होते हैं जिसको follow करके ही आप computer networking में data transfer या communication कर सकते हैं तो दो तरह के दो मेजर तरीके के आपके protocols यूज होते हैं TCP IP transmission control protocol internet protocol and OSI open system interconnection तो इस दोनों को हम बहुत डिटेल में भी अभी आएगा क्योंकि major अगर हम देखें तो फर्दर अपकर में लेक्चर में काफे डिटेल में इसको हम इन दोनों को cover करेंगे working भी दिखाएंगे कैसे दो system पे communication हो रहा है या data transfer हो रहा है इन प्रोटोकॉल के स प्रोटोकॉल स्चूट जिसमें TCP IP और OSI का यूज होता है यहां पे डाइग्राम देखेंगे computer network का एक जनरल डाइग्राम है computer network जैसे आपके lab में सब को सेटप है जायज बात है आपके जो computer lab में network सेट होते हैं वहां पे internet भी चलता है एक तो आपस में landing है इस सबका इन सारे computer आपस में connected है प्लस सारे का connection कहीं ने कहीं internet से भी होता है तो उसी को हम एक सिनारियो create के यहां पे एक internet है internet से आपके सारे computer suppose lab में है lab में computer है जिसे 1,2,3,4,5,6 इस सारे computer एक server एक system ऐसा है जो server का भी काम कर रहा है तो इस है computer हो गए इसके अलामा कुछ routers होंगे कुछ bridge connect करेंगे और printer भी यहां पर है repeater भी है हब है इस सब का working start हो हम समझेंगे यहां पर router का use generally हम करते हैं जैसे अगर हम देखें यहां पर तो यह सारा आपके lab में computer network setup है यहां तक अगर हम इस सिनारियों देखें तो यह सारा क्या है एक आपका lab में setup है internet एक outward है internet अलग ही दुनि लगाएंगे जो आपकी college के सारे system को या university सारे system को internet से connect करेगा तो राउटर का major rule होता है जैसे अगर लाइनिंग है सब करो यह आपके system का land किया गया है कई सारे networking के मिडियन होते हैं रेंज के हिसाफ से जैसे एक होता है local area network लोकल एरिया नेटवर्क मतब जैसे एक building में college networking है तो उसको local area network करते है एक आपका होता इंट्रेट बंद कर दिए उस नेट्वर्ट से बाहर हो गए तो जर्नरली इंटर्णेट और आपके लोकल जो कम्पुटर नेटवर्थ उसको करने के लिए उसके बीच में करनेक्शन करने के लिए हम राउटर का यूज करते हैं सेकेंड यहां पर ब्रीज है एक ब्रीज एक भी हार्डवर डिवाइस होता है जनरली दो लैन जैसे सब्सक्राइब करो कि आपके कॉलेज में जैसे हँआपे यहां पर कंप्योटर किनेक्ट कर सकते हैं जैसे हांपे यहां यूज करते हैं तो इन दोनों का वर्किंग यारली होता है फिलहाल जब हो डिटेल में चलेंगे इन सब को one by one तो वहाँ पर भी इति एक्जाम्पल और डिफ्रेंस वी उसका समझेंगे तो एक सिनारियो यहाँ पर समझ में आया होगा कि कौन कौन से हार्डवेर यहाँ पर है अब देखिए जब हम यहाँ पर साफ्ट्वेर की बात करें जितने भी computer network में यह system है सारे कहीं न कहीं इसी software और protocols को follow करते हैं मतलब अगर इस system को इससे communicate करना है या इस system को internet में किसी connect करना communicate करना है तो यह protocols आपको follow करना ही पड़ेगा इन जनरली आपके computer system पे हमेशा जब आप आपने system यूज़ कर रहे हैं ते प्रोटोकॉल उस टाइम activate हो जाते हैं और working start कर देते हैं अगर हम बात करें hardware की बात कर रहे हैं अभी हम detail में इसके protocol के बारे में हम next lecture में discuss करेंगे upcoming lecture में hardware में हम देखें तो hardware में community network के दो dimension जनरली होते हैं एक तो होता है transmission technology और दूसरा scale मतलब कि कौन कौन से transmission technology है जो की networking में यूज होता जनरली जैसे networking है तो इसमें transmission technology कौन से यूज होता है और दूसरा scale scale means अगर हम देखें तो area base पे कि जैसे 10 meter का area है और 10 meter मुझे networking करना है तो उसको कैसे करेंगे उसको क्या नाम देंगे अगर 1 km area तक का मुझे networking करना है computer का तो उसको क्या नाम देंगे तो scaling यहां पे कुछ आएगा अगर हम transmission technology देखें तो दो तरीके के होते हैं point to point link और broadcast link point to point dot cost से insert समझेगा कि अगर computer lab में 20 computer है तो point से point से मतलब क्या अगर networking है अगर point to point link हम communication करना चाते हैं तो कोई एक sender मतलब कोई एक initiate करने वाला होगा communication और कोई एक receive करने वाला जैसे एक जगा से data हम दूसरी सिस्टम पर भेज रहे हैं तो एक sender एक receiver होगा 20 में कई सारे सिस्टम हो सकते हैं कि intermediate की तौर पर यूज हो जाएं लेकिन receiver और sender एक ही होगा उसको हम unique casting भी यहां पर कहते हैं तो इसी को generally क्या करते हैं point to point link मतलब हर computer point to point link है और एक से दूसरे पर हम data send कर सकते हैं अगर broadcast में देखें तो broadcasting में क्या होता generally जो communication channel होता उस एक ही communication channel होता है जैसे 20 computer है तो 20 का communication channel एक ही होगा अगर कोई एक computer उसमें से message send करता है तो सारे computer को broadcast हो जाएगा मतलब single sender multiple receiver हो जाएगे वहाँ पर receiver सारे हो जाएगे मतलब जितने भी computer network में है सारे हो जाएगे लेकिन कभी कभी हम क्या कर सकते हैं वहाँ पर foundation लगा सकते हैं कि हम send कर रहे हैं तो particular 10 computer ही उसको receive करें कुछ computer उसको receive ना करें तो substitute बन जाता है तो subset आप computer होता हो तो उस case में हम वहाँ कर सकते हैं पर multicasting हो रहा है मतलब कि एक data भेजा और more than one computer ऐसे हैं जो कि उसको receive कर रहे हैं डेटा को तो आपका हो जाएगा multicasting definition देख लेते हैं एक बार point to point link connect individual pairs of computers individual pairs देखिए मतलब जितने computer में सबका एक individual pair बनेगा to go packet from source to destination packet यहाँ important term है वह आपके आगे चलेंगे तो हर जिगह packet का यूज होगा packet generally हम short message को करते हैं जैसे suppose कोई आप बड़ा message send कर रहे हो या बड़ा data send कर रहे हो तो packet में break हो के data send होता है आसा नहीं कि पूरा एक साथ जाता है तो packet small छोटे-छोटे part में break होता है उसको हम packet नाम जेते हैं computer networking के term में कि जो data जा रहा है packet के form में जा रहा है तो बीच में intermediate computer यूज कर सकता है लेकिन receiver एक ही होगा in this type transmission only one sender and exactly one receiver called unicost अगर कोई computer system एक ही sender एक ही receiver है तो इसको unicost कर सकते हैं अब इस example को समझेगा इस example देखें यहाँ पे चार computer है इसको हमने networking कर रखा है तो point to point में क्या कर रहा है अगर सबकोच computer A है B C और D अगर A से D data जा रहा है तो A से D ही जाएगा data और किसी को B और C को data नहीं मिल सकता अगर B से C हम भेज रहे हैं तो केवल केवल B से C ही जाएगा और कहीं नहीं जाएगा यह बीच में जो दोनों box बने हैं यहां पर हम कर सकते हैं यह स्विच हैं जो की computer को connect करने के लिए उज़ हो रहे हैं तो switch के through होते हुए इसके पास आ गया अगर देखें तो जैसे बी सेंड किया डेटा तो D और A के पास डेटा नहीं जा रहा है जिसको send कर रहा हूं सी के पास जा रहा है तिसतरा हम क्या करते हैं इसको युनी कास्टिंग सेकेंड मल्टि ब्राटकास्टिंग में ब्राटकास्टिंग देखें ब्राटकास्ट नेटवर्क है बे सिंगल communication चैनल अब communication channel यहां पर एक ही होगा shared or used by all the computer और वो shared होगा जिसको सारे computer used करते होंगे packet sent by any machine or received by all the machine machine means computer अगर कोई machine send कर रहा है कोई भी computer network में है तो कोई भी computer message send कर सकता है लेकिन अगर एक कोई send किया तर receiver जितने भी computer सारे receive कर जाएंगो इसको some broadcast system support multi casting कुछ broadcast system है जो कि multi casting को भी support करते हैं इस example हम समझेगा इसको detail से अब देखें यहां पर एक शुच यूच किया चार computer suppose इसका a, b, c, d इस चार computer है अगर a ने message send किया या packet send किया तो क्या होगा इन चारों को receive हो जाएगा तीन तीनों को जितने बचे जैसे तीन बचे यहां पर तीनों को receive हो जाएगा message इसको हम क्या करते हैं dot casting कुछ case में हम क्या करते हैं इनका subset बना सकते हैं जैसे हम suppose कि b और c का subset बना दिये तो केवल केवल message बी और सी को receive होगा इसको receive नहीं होगा इस case में इसको क्या करते हैं multi casting आप example और समझिएगा जैसे अगर आप message यूज करते हों generally जैसे WhatsApp भी यूज करते होंगे तो आप देखे होंगे एक तो point to point message send करते हैं जैसे किसी person को send करना है तो किवल किवल आप उसी को send करेंगे लिस्ट में हम एक ही message एक बार भेशते हैं और सब को broadcast हो जाता है मतलब सब को एक साथ मिल गया तो वहां सही समझ सकते हैं कि point to point मतलब sender receiver किवल एक ही है जैसे हम और आप अगर WhatsApp पर communicate करें तो point to point communication हो रहा है अगर एक हम broadcast list बना लें जिसमें हम एक message send किये और 50-100 लोग को जितने broadcast list में contact है सब को पहुँच रहे हैं तो वहां बे क्या हो रहे है dot costing network का यूज हो रहा है तो hope so आपको इतना clear हो चुका होगा इस scale के बारे में अगर देखें तो scale generally एक geographical base पर लिया जाता है कि किस किस location पे कौन कौन से networking होती है जैसे इस side आपको image दिख रहा होगा इस image में आप देखेंगे तो वन मीटर के लिए अगर वन मीटर के distance है तो उस time उसको हम कहते है personal area network मतलब के वलकिल एक मीटर के range में जितने computer उसकी अगर networking कर दिये तो personal area network हो गया और दूसरा देख सकते हैं इसमें कि अगर आपका 10 मीटर 100 मीटर या एक किलो मीटर के range में जितने भी हैं सारे computer को हम अगर connect कर दे तो उसको हम कहते हैं land local area network जिसमें जैसे कह सकते हैं एक building की पूरी या एक college के पूरे campus में जितने computer सबको land से connect कर दिया जाए तो सारे क्या हो जाएंगे land उसको हम कह सकते हैं अगर हम 10 किलो मीटर से 10 किलो मीटर जाते हैं जैसे 10 किलो मीटर 15 किलो मीटर तो सब क्या हो सकते हैं city मतलब एक पूरे सहर एक पूरे सहर को हम अगर computer को connect कर दें नेटवर्किंग कर दें तो उसको हम करते हैं मैन जिसका full farm होता है metropolitan area network ऐसे ही अगर हम country लेबल पे या प्लानेट लेबल पे जितने computer system है सब को networking add कर लें तो उसको हम करते हैं when जिसका full farm है wide area network यह सारे चीज़ किसमें आयते हैं scale में तो hope so clear हो चुका होगा further upcoming lecture में हम देखे तो अभी previous एक दो लेक्चर में जो बहुत सारे चोटे-चोटे terms की बारे में discuss किये थे उसके बारे में हम detail में discussion करेंगे प्लस इसको भी जो भी हम land, man, when की बात कर रहे हैं इसको भी detail भी देखेंगे कि कैसे काम करता है और उसका example क्या है तो मिलते हैं next lecture में thank you so much